जाहिन दोस्तों मेरा नाम है सुफियान ओनर का नया फ्लाक्सी फोन ओनर 90 GT लाँच हो गया है और यार ये कम्माल का इंटरस्टिंग गेमिंग फोन है चलो इसके बारे में सब कुछ बताता हूँ सुरुवात करते हैं डिस्प्ले से यहाँ पर आपको 6.7 इंचेस का एक 1.5 की रेजूरूसन वाला विजयनॉक्स का VM7 LTPS OLED डिस्प्ले मिल जाएगा जो बहुत ही अच्छा डिस्प्ले टाइप है इस प्राइस पर ये लाँच हुआ है 120 हर्स एफेशेट है 300 हर्स का टस सैंप्लिंग रेट है 3840 हर्स का PWM DC डिमिंग भी है ये बहुत जादा मेरे भाई बहुत ही मुश्किल से रेरली ही देखने को मिलता है ये वाला PWM DC डिमिंग देखो यार यहाँ पर SDR 10 प्लस भी है 10 बीट के कलर्स भी है 436 का PVI है Coring Gorilla Glass 5 के लवल का screen protection भी है और देखो यहाँ screen to body ratio कितना मिलता है चिन एकदम ना के बराबर है एकदम पतले पतले bezels है नॉर्मल से पंचोल के साथ आपको यहाँ पर 93.30% screen to body ratio मिल जाता है तो बहुत जादा screen देखने को बलता है अगर डिस्प्ले के specialities की बात की जाए तो color reproduction, contrast level काफी अच्छे देखने को मिलेंगे यहाँ पर आपको colors आपको काफी जादा अच्छे और depth उनका काफी शांदार दिखाए देगा मतलब की काफी मज़ा हैगा आपको gaming करोगे तब आपको और जादा पता चलेगा काफी sharpness experience रहेगा और जब भी films दिखोगे, content consuming करोगे experience बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि आपर HDR 10 Plus भी है 10 bit के colors भी है, DCI P3 color gamut है resolution भी काफी जादा है तो experience काफी जादा अच्छा रहेगा और display काफी bright भी है मेरे भाई 2600 nits का peak brightness है 2600 nits ये बहुत जादा होता है मेरे भाई तो outdoor भी लेके जाओगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा तो display के सारे specifications काफी अच्छे हैं चलो cameras की बात करते हैं यहाँ पर आपको dual camera setup मिल जाएगा 50 megapixel का wired angle camera 12 megapixel का ultra wired angle camera जो primary camera है Sony IMX 906 camera sensor के साथ है जो Camal का flagship smartphone camera sensor है OIS मिल जाता है जो 12 megapixel का ultra wide है Samsung के camera sensor के साथ है 16 के selfie मिल जाएगा यहाँ पर भी Samsung का camera sensor है देखो यार आप primary camera से 4K में 30 fps पी video record कर लोगे 10x digital zoom कर लोगे selfie camera से 1080p में 30 fps पी video को record कर लोगे देखो यार यहाँ पर cameras आपको अच्छे मिल जाते हैं एक 30-40 जाओ रुपए के phone में जितने अच्छे cameras होने चाहिए लगभग ही होता है अच्छे cameras दे दे रहा है हाँ वो बात लगे कि selfie camera थोड़ा और अच्छा होता तो अच्छा लगता लेकिन कोई बात नहीं यार यह जो 16 का selfie है यह 50-50-60-60 जाओ रुपए के phones में देखने को मिल रहा है तो यह तो फिर भी यार एक 30-40 जाओ रुपए का phone है performance की बात करें तो यहाँ पर आपको Qualcomm का premium flexi processor मिल जाएगा Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 जो एक 4 नैनोमेटर के fabrication process पे based recorder core processor है Edino 740 का GP मिल जाएगा और मेरे भाई अभी बात खतम नहीं होता है यहाँ पर आपको RF enhancement C1 chip भी मिल जाता है जो आपके performance को all level up करेगा और boost up करेगा और मेरे भाई यहाँ तक honor रुका नहीं है honor एक और technologies का अदर डाला है जिसके मजद से आपके display के frame rates और increase हो जाएंगे games में और अच्छे fps देखने को मिलेंगे games में जो experience होगा आपका और भी जादा immersive हो जाएगा game और अच्छे तरीके से performance आपको देंगे और phone अच्छे तरीके से आपका output देगा display में चलो main specifications की बात करते हैं यहाँ पर आपको under display fingerprint कार मिल जाएगा UFS 4.0 का showy support LPDDR 5X RAM type 5000 mAh बैटरी 100W के fast charging का support और charger box में राएगा 5W के reverse wide charging का support Android 14 out of the box Magic OS 7.2 पे रन करेगा दो major Android updates मिलेंगे 3 साल तक security patch updates मिलेंगे dual stereo speakers भी है NFC भी है, Wi-Fi 6 है Bluetooth version 5.3 है और मेरे भाई कमाल का 3D VC liquid cooling technology भी है XX6 liner motor भी है जो कमाल के आपको vibrations देगा तो सारी अच्छी चीचीज़े यहाँ पर आपको भर भर के मिल जाती है, कोई खमी नहीं है Design और bill quality की बात करें तो यह smartphone 7.19 mm के थिक्रेस पर है, 185 grams इसका weight है Design wise अगर बात करें तो आपको design अच्छा देखने को मिलता है हाँ, ऐसे design वाले phones हमें अल्रेडी बहुत सारे market पे देखने को मिल चुके है बहुत सारे smartphone brands ऐसा design यूज की है लेकिन जो Honor ने अपना style अपनाया है अच्छा लग रहा है जो camera housing पे जो rings बने हुए हरेकेक lenses में देखने में अच्छे लग रहे है To be honest, सच कहो तो मुझे black color variant काफी अच्छा लगा blue मेरे को इतना अच्छा नहीं लग रहा है वो leather वाला version है, that's why देखो यार, अगर आगे से देखोगे तो देखने में बहुत अच्छा लगता है phone बहुत premium लगता है, bezels बहुत ही कम है build wise बात करें तो आपको glass pack देखने को मिल जाएगा plastic frame है, आगे coloring gorilla glass 5 के level का screen protection है कोई भी IP rating देखने को आपको नहीं मिलेगा price और availability ये बात कर लें तो ये smartphone आज चाइना में लाँच हो चुका है इसका जो base variant है, वो है 12GB RAM प्लस 256GB storage 30,300 रुपेज 30,000 रुपेज 30,000 रुपेज में भाई इतने ये बवाल specs दे रहा है Honor का smartphone होते वे भी Chinese price होते वे भी ये काफी अच्छा price है यार 16GB RAM 256GB storage है 34,500 रुपेज 34,500 रुपेज फिर उसके बाद है 16GB RAM प्लस 512GB storage 37,300 रुपेज यानि की 37,300 रुपेज फिर उसके बाद है 24GB RAM प्लस 1TB storage 43,200 रुपेज 43,200 रुपेज तो आप बताओ आपको prices कैसे लग रहे हैं आपके क्या reactions और opinions हैं comment करके चलो अब बात करते हैं क्या ये smartphone इंडिया में launch हो सकता है तो यार chances बहुत ही ज़ादा है हाँ ये launch हो सकता है इंडिया में क्योंकि Honor 90 launch हुआ था तो मादाव सेट सर Honor 90 GT को क्यों नहीं launch करेंगे उपर से यार ये जो specifications दे रहा है जिस style के साथ ये launch हुआ है और जिस price पर ये launch हुआ है इंडिया में अगर आएगा तो ये बहुत अच्छे price पर launch हो सकता है मादाव सेट सर इसको कर सकते है और ये बहुत साथा चलेगा भी अब देखो यार अगर आपको नहीं पता है तो 2024 में आपको बहुत सारे phones दिखने को मिलेंगे जो Qualcomm Snapdragon 8 Gen 2 processor के साथ होंगे यार हर एक एक brand अपना aggressive price के साथ 8 Gen 2 अला phone launch करेंगे तो यार मादाव सेट सर पीछे नहीं अटेंगे ये phone perfect रहेगा इंडिया में आने के लिए देखो यार कुछ-कुछ rumors भी मुझे पता चले थे कि ये phone इंडिया में launch होगा अगर कुछ पता चलेगा मुझे Indian price availability को लेकर कि ये phone कब आ रहा है किस price पे आएगा मैं आपको Tech News में update करता रहूँगा अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो like जूर से करिएगा चैनल को subscribe करिएगा हो सके तो इस वीडियो को share भी कर दीजेगा हमेशा अपना ख्याल लखे खुस रहिए जाए हिंद वन्दे मातरां